Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर टॉपिक के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है हमारी biological classification chapter number 2 पर, virus, viroid, prion and lichens पर। क्या क्लियर है? तो हम यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, इसमें viruses पढ़ेंगे, ठीक है, और क्या पढ़ेंगे, वायरॉइड पढ़ेंगे, prions पढ़ेंगे एंड lichens पढ़ेंगे। क्या क्लियर है? इतना समझ में आया? चलिए, तो ये सब हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। हमारा ये इस चैप्टर का लास्ट वीडियो है, इतना क्लियर है? मतलब last video in the sense कि हाँ, हमारी थ्योरी वाला पार्ट खत्म हो जाएगा इस वीडियो के बाद। चलिए चलते हैं। अगर आपने पहले प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, then इस पर स्विच कीजिए, नहीं तो ऐसा नहीं है कि सबको छोड़ छाड़ के इधर आ जाए, है ना। तो ऐसा नहीं करना, मोह माया नहीं छोड़नी, वो मोह माया बहुत ज़रूरी है। क्लियर है? चलिए, तो in the five kingdom classification of Whittaker there is no mention of lichens and some acellular organism like viruses, viroids and prions. ठीक है, तो जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हुआ था, जो किसने दिया था, विटेकर ने दिया था, उसमें उन्होंने मोनेरा के बारे में बात किया, प्रोटिस्टा के बारे में बात किया, फंजाई के बारे में बात किया, आपके प्लांटी के बारे में बात किया एंड एनिमिलिया के बारे में। बट उन्होंने prions के बारे में, वायरस के बारे में, viroids के बारे में एंड lichens के बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया। क्लियर है? चलिए, तो ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में इनको क्या नहीं करा गया, क्लासीफाई नहीं किया गया, इनको प्लेस नहीं किया गया। चलिए, these are briefly introduced here, है ना। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इनको ब्रीफली इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। क्या समझ में आया? All of us who have suffered the ill effects of common cold और flu know what effects virus can have on us even if we do not associated it with our condition. ठीक है, तो आप सबको आपकी लाइफ में, लाइफ में क्या, हर महीने हर दो महीने जैसे ही वेदर चेंज होता है तो आप इससे सफ़र होते हैं, जिसे हम कॉमन कोल्ड कहते हैं या फ्लू कहते हैं। क्लियर है? और ये किसके वजह से होता है? वायरस की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? वायरस की वजह से। ठीक है, वायरल राइनाइटिस बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं? कॉमन कोल्ड को क्या बोलते हैं? Viral rhinitis. क्या क्लियर है? इतना समझ में आया क्या? चलिए आगे बढ़े। क्या देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, इसमें ऐसा कुछ बहुत समझाने वाली कुछ चीज़ है नहीं, ये चीज़ें तो आपको भी पता है, बट मैंने एक्सप्लेन कर दी है। चलिए अब देखिए, virus did not find a place in classification since they are not considered true living. ठीक है, virus को क्लासीफाई नहीं किया गया, क्यों? क्योंकि इन्हें हम ट्रू लिविंग नहीं बोलेंगे। क्या नहीं बोलेंगे? ट्रू लिविंग नहीं बोलेंगे। ठीक है, virus क्या होते हैं, हम virus को ना तो लिविंग बोल सकते हैं ना ही नॉन लिविंग बोलते हैं। ठीक है, इनको हम ए सेलुलर बोलते हैं। वो क्यों बोलते हैं मैं बताती हूँ। हम इसे लिविंग कब बोलेंगे? जब ये किसी होस्ट बॉडी के कांटेक्ट में रहे, ठीक है, तब ये क्या होता है, लिविंग के जैसे बिहेव शो करता है। अदरवाइज एनवायरनमेंट में ये एक धूल के जैसा, धूल के पार्टिकल, डस्ट के पार्टिकल के जैसा है, इसका कोई अस्तित्व नहीं है। जब तक ये होस्ट बॉडी के कांटेक्ट में नहीं आता इसका कोई अस्तित्व नहीं है। मतलब ये क्या है, कनेक्टिंग लिंक है किसके बीच में, लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच में। किसके बीच में? लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच में। ठीक है, तो virus क्या है जल्दी बताइए, virus क्या है, virus, virus क्या है जल्दी बताइए, virus क्या है, कनेक्टिंग लिंक है। क्या है? Connecting link, connecting link, link between living and non living, living and non living. क्या इतना क्लियर हुआ आपको? क्या इतना क्लियर हुआ? देखिए, है ना, तो हम इसे क्या बोल रहे हैं जल्दी बताइए, कनेक्टिंग लिंक, है ना। क्यों कनेक्टिंग लिंक बोल रहे हैं? कि ये कभी तो नॉन लिविंग के जैसे बिहेव करता है, कभी लिविंग के जैसे बिहेव करता है, इसलिए हम इसे क्या बोल रहे हैं, connecting link between living and non living. ठीक है, ये क्या होता है, ए सेल्यूलर होता है। क्या होता है virus, क्या होते हैं, ए सेलुलर। क्या होते हैं, ए सेलुलर। इसमें सेल कंटेंट प्रेजेंट नहीं होता, इसमें सॉइल कंटेंट प्रेजेंट नहीं होता, इसमें जेनेटिक मटेरियल होता है, बट वो जेनेटिक मटेरियल कब रेप्लिकेट करेगा, जब वो होस्ट बॉडी के कांटेक्ट में हो, है ना। अदरवाइज वो रेप्लिकेट नहीं करता क्योंकि उसकी खुद की मशीनरी नहीं होती। क्लियर है, वो होस्ट बॉडी की मशीनरी को यूज करके क्या करता है, रेप्लिकेट करता है। क्या क्लियर है? चलिए, तो इतना समझ में आ गया। If we understanding living as those organism that have a cell structure, ठीक है, तो हम लिविंग किसे बोलते हैं, जिसमें सेल स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। तो लिविंग किसी को कब बोल रहे हैं, अगर उसमें क्या है जल्दी बताइए, अगर उसमें सेल प्रेजेंट है मतलब लिविंग है, अगर सेल नहीं है मतलब नॉन लिविंग है। तो इनमें सेल नहीं है मतलब ये क्या है, ए सेलुलर। क्या है, ए सेलुलर, मतलब क्या है, इसमें सेल एब्सेंट है। ए का मतलब क्या होता है, एब्सेंट, सेलुलर का मतलब सेल, ए का मतलब क्या होता है, एब्सेंट और सेलुलर का मतलब होता है सेल। तो यहाँ पे क्या एब्सेंट है? सेल एब्सेंट है, इसलिए हम इसे क्या बोल रहे हैं? नॉन लिविंग। क्या क्लियर है? The viruses are non cellular. क्या होते हैं वायरस? नॉन सेल्यूलर मतलब ए सेल्यूलर, ठीक है। तो viruses जो होते हैं वो क्या होते हैं? Non cellular organism that are characterized by having an inert crystalline structure outside the living cell. ठीक है, मैंने क्या बोला कि ये लिविंग सेल के अलावा बाहर जब पड़ा रहता है, मतलब होस्ट बॉडी के बाहर अगर ये होता है तो कुछ नहीं, एक क्रिस्टलाइन इनर्ट स्ट्रक्चर के जैसे बिहेव करता है बस। ठीक है, तो उन्होंने यही बोला कि organism that are characterized by having an inert crystalline structure outside the living cell. ठीक है, तो ये क्या है? इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है, है ना, आउटसाइड the living body या सेल। क्या क्लियर है? चलिए, इतना समझ में आया तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। चलिए आगे बढ़े, क्या आगे बढ़ सकते हैं? अब देखिए ये जो आपका स्ट्रक्चर दिख रहा है, आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है। ये क्या है? बैक्टीरियोफेज है। क्या है? बैक्टीरियोफेज। तो बैक्टीरियोफेज क्या दिख रहा है इसमें आपको? देखिए, तो बैक्टीरियोफेज का मतलब क्या होता है? ये क्या है आपका? बैक्टीरियोफेज। ठीक है, या सीधा लिख दूं मैं, ये क्या है? बैक्टीरियोफेज, है ना, ये है आपका बैक्टीरियोफेज। ठीक है, तो बैक्टीरियोफेज होता क्या है? बैक्टीरियोफेज कुछ नहीं, वायरस है। क्या है? वायरस है। तो बैक्टीरियोफेज क्या है? वायरस है, है ना। बैक्टीरिया से ये मत समझना कि ये बैक्टीरिया है ना, बैक्टीरियो से ये मत समझ लेना कि ये बैक्टीरिया है, ये वायरस है जो इन्फेक्ट करता है बैक्टीरिया को, है ना। तो virus which infect, which infect bacteria. क्या इतना क्लियर हो गया? तो ये वो वायरस है जो कि किसको इन्फेक्ट करता है? बैक्टीरिया को, इसलिए हमने इसे क्या बोला? बैक्टीरियोफेज। अब बात आती है इसकी स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पर देखिए आपको ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये इसका क्या है? हेड रीजन है। क्या है? हेड रीजन, ठीक है। तो ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, ठीक है, ये पॉलीगोनल जो स्ट्रक्चर है, ये क्या है? उसका हेड है। क्या है? हेड। ये इसकी क्या है? कॉलर या कोलार, ठीक है, ये क्या है इसकी कॉलर, ये वाली आपका क्या होता है? कॉलर। तो हेड के नीचे जस्ट उसका क्या है? कॉलर, ठीक है। तो ये इसकी क्या हो गई? कॉलर, ठीक है। अब देखिए ये जो स्प्रिंग जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, स्प्रिंग जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसे हम शीथ कहते हैं। क्या बोलते हैं? शीथ, ठीक है, क्या बोलते हैं? शीथ। क्या इतना क्लियर है? तो स्प्रिंग जैसा स्ट्रक्चर है शीथ। इसके बाद ये देखिए आपको यहाँ पर ऐसा टेल निकली हुई दिख रही है, है ना, ये टेल्स दिख रही है, इसे हम क्या बोलते हैं? फाइबर ट्रेल्स। क्या बोलते हैं? फाइबर टेल्स, ठीक है, क्लियर है। ये क्या है आपकी फाइबर टेल्स है। इतना क्लियर है, पक्का समझ में आया? तो ये किसका स्ट्रक्चर है जल्दी बता दीजिए। ये स्ट्रक्चर है आपके बैक्टीरियोफेज का। किसका? बैक्टीरियोफेज का। क्या इतना क्लियर है या नहीं बताइए। चलिए तो आगे बढ़े। अब देखिए, once they infect a cell, they lack over a machinery of the host cell to replicate themselves, killing the host. ठीक है, तो इन्होंने क्या बोला कि जैसे ही ये सेल में पहुंचते हैं, इन्फेक्ट करते हैं, तो ये क्या करते हैं, take over the machinery of host cell. क्या मैंने आपको पहले एक्सप्लेन कर दिया था कि ये क्या करते हैं, होस्ट सेल की मशीनरी को क्या कर लेते हैं, टेक ऑफ कर लेते हैं और क्या करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं अपने आप को। क्या करते हैं, अपने आप को रेप्लिकेट करते हैं। ठीक है, सपोज एक virus है जो यहाँ पर एनवायरनमेंट में खुला पड़ा हुआ है, वो रेप्लिकेट नहीं कर सकता, वो रेप्लिकेट नहीं कर सकता क्योंकि उसके पास उसकी खुद की रेप्लिकेटिंग मशीन नहीं है, मशीनरी नहीं है। वो कब रेप्लिकेट करेगा, जब वो होस्ट बॉडी मतलब मेरे कांटेक्ट में आएगा, ठीक है, और मेरी मशीनरी को यूज करके अपने आप को रेप्लिकेट करेगा। क्या क्लियर है, पक्का समझ में आया? Would you call virus living और नॉन लिविंग? क्या virus को लिविंग या नॉन लिविंग बोल सकते हैं, बताइए। हम क्या बोल देंगे इसकी जगह, connecting link between living and non living. ना तो वो पूरे तरीके से नॉन लिविंग है, ना ही वो पूरे तरीके से लिविंग है, तो हमने क्या बोल दिया, कनेक्टिंग लिंक बोल दिया। क्या क्लियर है? virus मीन्स वेनम और पॉइजनस फ्लूइड। ठीक है, virus का मतलब क्या है, virus का मतलब होता क्या है, वेनम। ठीक है, वेनम का मतलब पॉइजन। ठीक है, तो virus का मतलब होता है वेनम और पॉइजनस फ्लूइड। क्या होता है virus का मतलब? वेनम और पॉइजनस फ्लूइड। क्या इतना क्लियर है, क्या इतना आपको क्लियर हो गया? चलिए अब देखिए क्या है, Dmitri Ivanovsky in 1892 recognized certain microbes as causal organism of the mosaic disease of tobacco. तो देखिए ये लास्ट जो स्लाइड है ये क्या है, टोबैको मोज़ेक virus है। ये क्या है आपका, tobacco mosaic, tobacco mosaic virus. ठीक है, ये क्या है, टोबैको मोज़ेक virus है, जो कि क्या कराता है, जल्दी बताइए, वायरल इन्फेक्शन कराता है। किसमें, टोबैको प्लांट में। किसमें कराता है, टोबैको प्लांट में। ये इसके क्या है, कैप्सिड्स है। ये क्या है, कैप्सिड्स है। ठीक है, ये क्या है, इसके कैप्सिड्स है और ये इसका जेनेटिक मटेरियल है। कैसा है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। क्या है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो इसका जेनेटिक मटेरियल कैसा हो जाएगा, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। क्या क्लियर है, पक्का? चलिए आगे बढ़े, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका।
अब देखिए, चलिए तो देखिए ये क्या बोल रहा है, once they infect a cell they take over a machinery of the host cell to replicate themselves killing the host. क्या क्लियर है? तो इन्होंने क्या बोला है कि एक बार अगर ये होस्ट बॉडी के अंदर आ जाते हैं तो होस्ट बॉडी के अंदर ये क्या करते हैं, उसकी मशीनरी को यूज़ करके, क्लियर है, उसकी मशीनरी को यूज़ करके अपना नंबर बढ़ाते हैं, अपना नंबर को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं, क्लियर है, और क्या करते हैं, किलिंग द होस्ट, ठीक है, होस्ट बॉडी के जो सेल्स हैं उनको किल करते हैं, उसको इन्फेक्ट करते हैं, से डिजीज कॉज करते हैं। क्या क्लियर है? Would you call virus living और नॉन लिविंग? क्या आप virus को लिविंग बोलेंगे या नॉन लिविंग बोलेंगे? तो मैं तो बोलूंगी ना तो मैं पूरे तरीके से उसे लिविंग बोलूंगी, ना पूरे तरीके से नॉन लिविंग बोलूंगी। मैं क्या बोलूंगी? Connecting link between living and non living. क्या बोलूंगी? Connecting link between living, living and non living. क्या इतना क्लियर है? क्या इतना क्लियर है आपको, बता दीजिए। चलिए, तो इतना समझ में आया। अब देखिए, virus मीन्स वेनम। virus का मतलब क्या होता है? virus कहाँ से आया है? virus का मतलब होता है वेनम और पॉइजनस फ्लूइड, ठीक है। तो virus का मतलब क्या होता है? वेनम। वेनम का मतलब जहर, ठीक है। तो वेनम और पॉइजनस फ्लूइड, क्या क्लियर है? चलिए, Dmitri Ivanovsky in 1892 recognized certain microbes as casual organism of the mosaic disease of tobacco. ठीक है, तो 1892 में इवानोव्स्की ने क्या रिकॉग्नाइज किया कि कुछ कैजुअल ऑर्गेनिज्म जो है वो क्या कॉज करा रहे हैं, मोज़ेक डिसीज करा रहे हैं। क्या करा रहे हैं? मोज़ेक डिसीज करा रहे हैं। किसमें? टोबैको प्लांट में। किसमें? टोबैको प्लांट में। क्या क्लियर है? चलिए, these were found to be smaller than bacteria. उन्होंने देखा कि ये क्या है, बैक्टीरिया से छोटे हैं। तो ये कैसे देखा उन्होंने, कैसे पता किया कि ये जो है, ये जो ऑर्गेनिज्म है जो कॉज करा रहा है मोज़ेक, ये बैक्टीरिया से छोटा है। कैसे पता किया उन्होंने? फिल्टर पेपर लिया, बैक्टीरियल फिल्टर पेपर लिया और उस बैक्टीरियल फिल्टर पेपर से इसको क्या करा, फिल्टर करने की कोशिश की। जब उन्होंने इस ऑर्गेनिज्म को फिल्टर करने की, मतलब virus को फिल्टर करने की कोशिश की, तो उन्होंने देखा कि ये virus जो है इस बैक्टीरियल फिल्टर पेपर से क्या कर गए, क्रॉस कर गए, फिल्टर हो गए, बाहर निकल गए। तो उन्होंने बोला कि ये जो ऑर्गेनिज्म है इसका साइज किससे छोटा है, बैक्टीरिया से छोटा है। किससे छोटा है? बैक्टीरिया से छोटा है। क्या इतना समझ में आया? तो देखिए, because they pass through bacteria proof filters. उन्होंने क्या किया था, इसे बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से पास किया था और ये क्या कर गए थे, उससे निकल गए थे बाहर, मतलब उसके ऊपर नहीं रहे थे, फिल्टर के ऊपर नहीं बचे, इसलिए इन्होंने बोला कि ये क्या है, बैक्टीरिया से छोटे हैं साइज में। क्या इतना क्लियर हुआ? चलिए I hope आपको इतना क्लियर होगा। मैं आगे बढ़ सकती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए ओके ओके, स्क्रीनशॉट ले लिया। अब देखिए, M W Beijerinck in 1898 demonstrated that the extract of the infected plants of tobacco could cause infection in healthy plants and named the new pathogen virus and called the fluid as contagium vivum fluidum. Clear है? तो जो वीजरनिक थे इन्होंने क्या किया मैं बताती हूँ। एक इन्फेक्टेड प्लांट था, क्या था? इन्फेक्टेड प्लांट था, जिसमें क्या हुआ था, टोबैको मोजेक डिसीज हुई थी। क्या हुई थी? टोबैको मोजेक डिसीज हुई थी, जो किसने कराई थी? टोबैको मोजेक virus ने कराई थी। क्या क्लियर है? तो उन्होंने क्या किया, वहां से लीव्स को एक्सट्रैक्ट किया। क्लियर है? ये जो डिसीज है किसमें देखने को मिल रही थी? लीव्स में देखने को मिल रही थी। तो उन्होंने क्या किया, लीव्स को एक्सट्रैक्ट किया, उसका पेस्ट बनाया, उसको घोला किसमें? पानी में। ठीक है, पानी में घोल के उसका एक क्या बना लिया, सोल्यूशन बना लिया। अब सोल्यूशन को क्या करा, एक हेल्दी प्लांट पे स्प्रे किया। क्या किया, एक हेल्दी प्लांट पे स्प्रे किया। तो देखा गया जो हेल्दी प्लांट था आफ्टर स्प्रे वो भी कैसा हो गया, इन्फेक्टेड हो गया। क्या हो गया, इन्फेक्टेड। तो मैं आपको इसको समझाती हूँ कैसे हुआ है। देखिए ये क्या है, वो प्लांट है जिसमें क्या हो गया है, टोबैको मोजेक हो गया। क्या हो गया, टोबैको मोजेक हो गया। क्या क्लियर है, इतना समझ में आ रहा है? तो देखिए इन्होंने क्या किया, यहां से एक्सट्रैक्ट की, इसकी लीफ क्या की, एक्सट्रैक्ट की, है ना, और इसका क्या बनाया, थिन पेस्ट बनाया। क्या बनाया, थिन पेस्ट बनाया। ठीक है, और इसको क्या करा, क्या करा जल्दी बताइए, इसको घोल दिया किसमें, इसको किसमें घोल दिया, पानी में। ठीक है, तो उसका क्या बना लिया उन्होंने, स्प्रे बना लिया। क्या बना लिया, स्प्रे या सॉल्यूशन बना लिया। क्या बना लिया, सॉल्यूशन। ठीक है, सॉल्यूशन बना लिया पानी ऐड करके। अब इन्होंने क्या किया, एक हेल्दी प्लांट था, एक क्या था, हेल्दी प्लांट था, ठीक है, जिसकी लीव्स क्या थी, हेल्दी थी, ठीक है, उसमें कोई भी डिसीज नहीं थी। तो ये है उसकी लीव्स, ठीक है, ये उसकी क्या है, लीव्स। तो ये है उसकी लीव्स जो कि नॉर्मल है, जो कि नॉर्मल है। क्या दिख रही है आपको, नॉर्मल दिख रही है आपको, नॉर्मल। इसके बाद इन्होंने क्या किया, इस पे स्प्रे कर दिया। ये क्या किया, स्प्रे बॉटल है, है ना, ये क्या है, इस बॉटल से इन्होंने क्या किया, इस पे स्प्रे किया, ठीक है। ये क्या है, स्प्रे बॉटल है, ठीक है। इससे स्प्रे किया। स्प्रे करने के बाद इन्होंने क्या देखा कि ये जो हेल्दी प्लांट था, ये हेल्दी प्लांट भी किस में कन्वर्ट हो गया, इन्फेक्टेड प्लांट में। किस में कन्वर्ट हो गया, इन्फेक्टेड प्लांट में, ठीक है। ये किस में कन्वर्ट हो गया, इन्फेक्टेड प्लांट में। क्लियर है। तो इसको इन्होंने क्या बोला कि ये जो फ्लूइड है, ये फ्लूइड जो है ये क्या है, पॉइजनस है। ये क्या है, कंटेजिवम वाइवम फ्लूइडम, ठीक है। इसको फ्लूइड को इन्होंने क्या नाम दिया, कंटेजिवम वाइवम फ्लूइडम, ठीक है, है ना। इसको क्या नाम दिया इन्होंने, कंटेजिवम वाइवम फ्लूइड। तो समझ में आया इन्होंने क्या किया, tobacco could cause infection in healthy plants and name the new pathogen, ठीक है। और उसे क्या नाम दिया, virus. क्या नाम दिया, virus. And called the fluid, और ये फ्लूइड को क्या नाम दिया जो कि क्या कर रहा है, इस इन्फेक्शन को कॉज कर रहा है, उसे नाम दिया कंटेजिवम वाइवम फ्लूइडम। ये किसने दिया था, वीजरनिक ने। किसने दिया था, वेजरनिक ने। क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये क्या है, इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड है। क्या है, इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड। क्या क्लियर है? चलिए तो स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आगे देखिए, M W Stanley in 1985, 1935 shows that viruses could be crystallized and crystals consist largely of protein, ठीक है। तो इन्होंने क्या बताया कि जो virus है वो क्या हो सकते हैं, क्रिस्टलाइज हो सकते हैं, और ये जो क्रिस्टल्स है ये क्या है, प्रोटीन से बने। किससे बने हैं, प्रोटीन से बने। क्लियर है, समझ में आया? तो virus जो है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, प्रोटीन प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है, प्रोटीन। क्लियर है, समझ में आया? इसके ऊपर किसकी कवरिंग होती है, प्रोटीन की। क्लियर है। इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो किससे एनवेलप्ड रहता है, किससे कवर रहता है, प्रोटीन कोट से कवर रहता है। क्या क्लियर है? पक्का? इसलिए इन्होंने बोला कि लार्जली ऑफ प्रोटीन। समझ में आया? अब देखिए, there are inner outside their specific host cell, viruses are obligate parasite, ठीक है। तो viruses क्या है, ऑब्लिगेट पैरासाइट है। क्या है, ऑब्लिगेट पैरासाइट, मतलब ये सिर्फ क्या हो सकते हैं, पैरासाइट ही रह सकते हैं। ये बिल्कुल डिपेंड है किस पे, होस्ट बॉडी पर। किस पर, होस्ट बॉडी पर। क्लियर है। इनका बिना होस्ट बॉडी का कोई भी अस्तित्व नहीं है। क्या क्लियर हुआ? चलिए, तो यहाँ पर ये प्रोटीन क्या बोल रहा है, समझ में आ गया, इसका कोट है, प्रोटीन कोट होता है, ठीक है। चलिए, तो जैसे सपोज ये virus है, ये क्या है, virus है, ठीक है। तो इस virus का ये क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। ये क्या है, जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक मटेरियल। ये आरएनए भी हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है, ठीक है। सपोज आरएनए है, क्या है, आरएनए, कौन सा, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। क्लियर है। तो ये इसका क्या है, प्रोटीन कोट है। ये क्या है, प्रोटीन कोट। ये क्या है? प्रोटीन कोट। ये है क्या? वायरस। क्या है? वायरस। क्या इतना क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि वायरस बिना होस्ट बॉडी के कुछ कर सकता है क्या, वो जी सकता है, तो आप बोलोगे नहीं। क्यों? क्योंकि वो ऑब्लिगेट पैरासाइट है। क्लियर है? वो किसी की बॉडी से ही न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करेगा और अपने आप को रेप्लिकेट करेगा, अदरवाइज वो एक क्रिस्टल है। क्या है? क्रिस्टल है। क्या समझ में आया? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, आगे बढ़ सकते हैं। अब देखिए क्या in addition to protein viruses also contain genetic material. तो अभी आ गया बात कि सिर्फ प्रोटीन नहीं, प्रोटीन के अलावा क्या होता है इनके पास, इनका जेनेटिक मटेरियल भी होता है, that could be RNA और डीएनए। ठीक है, कुछ भी हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है जेनेटिक मटेरियल और आरएनए भी हो सकता है, बट कुछ एक ही होगा, इन दोनों में से कोई एक ही क्या होगा जेनेटिक मटेरियल, आइदर डीएनए और आरएनए। क्या क्लियर है? चलिए अब देखिए, no virus contains both DNA and RNA. मैंने क्या बोला, कोई एक होगा, दोनों प्रेजेंट नहीं हो सकते as a genetic material. Clear है? कोई एक ही क्या होगा, जेनेटिक मटेरियल होगा। क्या इतना क्लियर हुआ आपको? अब देखिए, अब virus is nucleoprotein and the genetic material is infectious. ठीक है, तो वायरस जो होता है वो क्या होता है, न्यूक्लियोप्रोटीन। न्यूक्लियोप्रोटीन का मतलब इसमें क्या है, न्यूक्लिक एसिड है, मतलब आरएनए और डीएनए है, है ना। इसमें क्या है, आरएनए है और डीएनए है। और प्रोटीन इसका क्या है, कोट है। प्रोटीन इसका क्या है, कोट है। ठीक है, तो इन्होंने क्या बोला कि virus is a nucleoprotein and the genetic material is infectious. इसका जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो क्या होता है, इन्फेक्शियस। क्या होता है इसका जेनेटिक मटेरियल, इन्फेक्शियस होता है। क्या क्लियर हुआ? क्या इतना क्लियर हुआ? जल्दी बताइए। अब देखिए, in general viruses that infect plants have single stranded RNA. मैंने आपको पहले ही बता दिया था टोबैको मोज़ेक वायरस के बारे में। तो टोबैको मोज़ेक वायरस जो होता है वो कैसा होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, उसके अंदर क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल। ये किसमें होता है, tobacco mosaic virus, tobacco mosaic virus. क्या क्लियर है, है ना? तो होता क्या है यहाँ पर, इन्होंने क्या बोला है कि in fact plants have single stranded RNA. क्या होता है इसमें, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। क्या क्लियर है? And viruses that infect animals have either single और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए और डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। क्लियर है? तो ये तो हो गया किसके बारे में, प्लांट के बारे में। ये मैंने किसके बारे में बात की, प्लांट के बारे में। तो ये तो हो गया प्लांट के बारे में। ठीक है, अब हम बात करते हैं किसके बारे में, एनिमल के बारे में। किसके बारे में, एनिमल के बारे में। ठीक है, तो एनिमल की अगर मैं बात करूं तो एनिमल में क्या हो सकता है, देखिए यहाँ खुद ही बोल रहा है कि सिंगल और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए हो सकता है, मतलब एसएस Single stranded RNA, single stranded RNA और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। क्लियर है? इतना समझ में आया क्या? इतना समझ में आया? इतना समझ में आया क्या? चलिए अब नेक्स्ट क्या है, उसके बाद क्या है आपका, और क्या हो सकता है? डबल स्ट्रैंडेड डीएनए हो सकता है। और क्या हो सकता है? और डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। और क्या हो सकता है? डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। क्लियर है? तो इतना समझ में आया आपको? और क्या हो सकता है? डबल स्ट्रैंडेड डीएनए हो सकता है। क्या क्लियर है? चलिए, तो प्लांट में क्या होगा? सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, और एनिमल्स में क्या होगा? Single stranded RNA, double stranded RNA और डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। क्या इतना क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए ओके, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब देखिए बैक्टीरियल वायरस, viruses और बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज क्या होता है? मैंने आपको खुद बोल दिया था कि बैक्टीरियोफेज वो होता है, वो वायरस होता है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। क्या क्लियर है? जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। क्या आपने पहले देख लिया था, है ना? तो बैक्टीरियोफेज क्या है? बैक्टीरियोफेज से आप बैक्टीरिया बिल्कुल मत समझना। बैक्टीरियो यहाँ पर आपको क्या कर रहा है? कंफ्यूज कर रहा है। क्या कर रहा है? कंफ्यूज कर रहा है। क्या क्लियर है? यहाँ पर बैक्टीरियोफेज का मतलब है वायरस जो कि बैक्टीरिया को क्या करे? इन्फेक्ट करे। क्या क्लियर है? चलिए समझ में आया। देखिए are usually double stranded DNA virus, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला उन्होंने, जो बैक्टीरियोफेज है उसके अंदर क्या होता है? डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस होता है। क्या होता है? डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस होता है। क्या क्लियर है? पक्का? चलिए तो इतना क्लियर है, आगे बढ़े। क्या स्क्रीनशॉट ले लिया? अब देखिए the protein coat called capsid, ठीक है। तो जो वायरस का प्रोटीन कोट होता है उसे हम क्या बोलते हैं? कैप्सिड बोलते हैं। And made up of small subunits called capsomere, ठीक है। तो कैप्सिड जो है वो पूरा कोट है, है ना, और उसकी हर एक यूनिट को हम क्या बोलते हैं? कैप्सोमेयर। क्लियर है? तो देखिए मैं बताती हूँ, वायरस जो है, वायरस के, वायरस के प्रोटीन कोट को हम क्या बोलते हैं? वायरस के प्रोटीन कोट को क्या बोलते हैं? जल्दी बताइए। कैप्सोमेयर। क्या बोलते हैं? कैप्सोमेयर, ठीक है। सॉरी, इसको क्या बोलते हैं? कैप्सिड। क्या बोलते हैं? कैप्सिड। कैप्सिड बोलते हैं ना, देखिए क्या बोलते हैं? कैप्सिड।
ठीक है। और इसकी हर एक यूनिट को, इसकी हर एक यूनिट को क्या बोलते हैं, इसकी हर एक यूनिट को बोलते हैं each unit called, each unit called capsomere. क्या बोलते हैं, कैप्सोमेयर, ठीक है। तो यहाँ पर हर एक यूनिट को क्या बोलेंगे, कैप्सोमेयर। क्या इतना क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्रोटेक्ट्स द न्यूक्लिक एसिड, मैंने खुद बोल दिया था आपको पहले, क्या प्रोटीन का काम क्या होता है, प्रोटीन कोट का काम क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड या जेनेटिक मटेरियल को प्रोटेक्ट करने का काम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्रोटीन कोट जो है ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है जल्दी बताइए। Protect, protect genetic material, protect genetic material of virus. क्या इतना क्लियर है? तो ये क्या कर रहा है, जेनेटिक मटेरियल, virus के जेनेटिक मटेरियल को क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट करने का काम कर रहा है। क्या इतना क्लियर हुआ? चलिए आगे देखिए, these capsomeres are arranged in helical और पॉलीगोनल ज्योमेट्रिक फॉर्म, ठीक है। तो ये जो आपके कैप्सोमेयर है, जो प्रोटीन कोट है, ये किस फॉर्म में हो रहा है, या तो ये हेलिकल अरेंजमेंट होता है, कैसा होता है, हेलिकल अरेंजमेंट, या ये पॉलीगोनल शेप में है ना, कैसे पॉलीगोनल, पॉलीहेड्रल ज्योमेट्री में क्या होते हैं, अरेंज होते हैं। क्लियर है? पक्का समझ में आया? तो या तो पॉलीहेड्रल हो या तो हेलिकल हो। क्या क्लियर है? Viruses causes disease like mumps, smallpox, herpes and influenza, ठीक है। तो ये सारी की सारी मम्स हो गई, कौन कौन सी, mumps, smallpox, herpes and influenza, ये सारी की सारी क्या है, वायरल डिसीज है। क्या है, वायरल। सिर्फ इतनी ही नहीं है वायरल डिसीज, और भी वायरल डिसीज है, ठीक है। डेंगू हो गई है ना, डेंगू जो है, डेंगू हो गई आपकी, और क्या हो जाएगा, चिकन पॉक्स हो गया, बहुत सारी क्या है वायरल डिसीजेस है। क्या क्लियर है? येलो फीवर हो गया, ये सब वायरल डिसीज में आता है। क्या क्लियर है? AIDS in humans is also caused by virus, ठीक है। जो एड्स होता है, है ना, एड्स क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है। तो एड्स डिसीज नहीं सिंड्रोम है, क्या है, सिंड्रोम, ठीक है। तो एक्वायर्ड, अ, क्या है, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम जो है वो भी किसके वजह से होता है, virus की वजह से होता है। किसके वजह से, virus. मैम कौन से virus की वजह से होता है, जल्दी बताइए, कौन से virus की वजह से, एच आई वी virus की वजह से। किसकी वजह से, एच आई वी virus. तो एच आई वी का फुल फॉर्म क्या है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी, है ना, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी virus. तो इसका फुल फॉर्म क्या है, ह्यूमन immuno deficiency virus. क्या क्लियर है? तो एचआईवी का फुल फॉर्म क्या है, एचआईवी क्या कॉज कराता है? तो एचआईवी virus का नाम है जो एड्स कॉज कराता है। क्या क्लियर है? चलिए अब देखिए, in plants the symptoms can be mosaic formation, leaf rolling और curling, yellowing and vein, uh, clearing, dwarfing and stunted growth. ये सब, ये जो आपको सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं, ये सारे के सारे क्या है, सिम्टम्स है। Mosaic formation, leaf curling, leaf rolling, ठीक है, yellowing of leaf, vein clearing and dwarfing and stunted growth. ये सारे के सारे जो है ये क्या है, सिम्टम्स है। किसके सिम्टम्स है? वायरल डिसीज के सिम्टम है, ठीक है। तो अगर मैं प्लांट्स में बात करूं, इन प्लांट्स, ठीक है, ये हटा दूं क्या? चलिए ये हटा दूं क्या? जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, पहले जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। मैं हटा दूं क्या इन प्लांट? अब तो हटा दिया इन प्लांट्स, ठीक है। virus के सिम्टम्स क्या होंगे जल्दी बताइए। वायरल सिम्टम्स क्या है? वायरल सिम्टम्स, ठीक है। पहला क्या है? पहला है, जल्दी बताइए, पहला है, जल्दी बताइए, मोज़ेक, मोज़ेक फॉर्मेशन। और दूसरा क्या होगा? Leaf rolling and curling, and curling. और क्या होगा? और क्या होगा जल्दी बताइए, और क्या होगा आपका? Yellowing, yellowing, yellowing of leaf, है ना। और क्या होगा? When clearing. और क्या होगा? When clearing. और क्या होगा? और होगा स्टंटेड ग्रोथ। क्या होगा? स्टंटेड ग्रोथ और ड्वार्फ, ड्वार्फिंग। क्या होगा? ड्वार्फिंग, स्टंटेड ठीक है, तो ये सारे के सारे क्या है, सिम्टम्स है। क्या है, सिम्टम्स है, वायरल इन्फेक्शन के सिम्टम्स है जो किसमें देखने को मिलते हैं, प्लांट्स में देखने को मिलते हैं। क्या क्लियर है? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, आगे बढ़े क्या, चलिए अब देखिए हम बात करते हैं viroids की। किसकी बात करते हैं, viroids की। ठीक है, तो इन 1971, इन 1971 T O Diener, T O Diener discovered a new infectious agent that was smaller than virus. ठीक है, तो जो वायरॉइड है वो क्या है, virus से भी छोटे हैं। किससे भी छोटे हैं, virus से भी छोटे हैं। क्लियर है। अब बात आती है मैम virus से छोटे हैं और क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा इसमें। हमने virus में पढ़ा कि उसका एक प्रोटीन कोट होता है जिसके अंदर क्या होता है, क्या होता है जल्दी बताइए, जेनेटिक मटेरियल या न्यूक्लिक एसिड। क्लियर है। यहाँ पर क्या होता है, इसका जो न्यूक्लिक एसिड या जेनेटिक मटेरियल होता है वो प्रोटीन से कवर नहीं होता, इसके ऊपर प्रोटीन कोट प्रेजेंट नहीं होता। क्या क्लियर है, पक्का समझ में आया? तो देखिए यहाँ पर जेनेटिक मटेरियल तो होगा बट यहाँ पर क्या नहीं होगा, यहाँ पर क्या नहीं होगा, डिवॉइड, मैं बोलूंगी devoid, devoid of protein coat. क्या बोलूंगी, डिवॉइड ऑफ प्रोटीन कोट। ठीक है, तो जेनेटिक मटेरियल तो है बट यहाँ पर प्रोटीन कोट नहीं है, उनको हम क्या बोलते हैं, viroids बोलते हैं। क्या बोलते हैं, viroids. क्या क्लियर है? तो viroids क्या होते हैं समझ में आया क्या है, जल्दी बताइए। स्मॉलर देन virus क्या होते हैं, स्मॉलर देन virus होते हैं। और, और क्या होता है जल्दी बताइए, इनके ऊपर क्या नहीं होती, प्रोटीन की कोटिंग नहीं होती। ठीक है, चलिए ये क्या है, स्मॉलर देन virus. क्या क्लियर है? अब देखिए नेक्स्ट क्या है, and causes potato spindle tuber disease. और ये क्या कॉज करते हैं जल्दी बताइए, क्या कॉज करते हैं, causes, causes potato spindle, potato spindle, potato spindle tuber disease. ठीक है, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिसीज।
क्या क्लियर है? चलिए, तो इन्होंने क्या करा दी, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिसीज करा दिए। It was found to be free RNA, ये क्या है, फ्री आरएनए है। It lacked the protein coat, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल क्या है, आरएनए है, बट ये कैसा है, फ्री है, इसके ऊपर कोई भी कवरिंग प्रेजेंट नहीं है। मतलब जैसे आपका वायरस में क्या था, जेनेटिक मटेरियल के ऊपर एक प्रोटीन की कवरिंग थी जिसे हम कैप्सिड बोल रहे थे, यहाँ पर वो कैप्सिड प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है। तो यही वाली बात याद रखो, वायरस डिवॉइड ऑफ क्या वायरल मेम्ब्रेन या protein membrane is called virus, viroid, sorry क्या बोलेंगे उसे, वायरॉइड, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, आरएनए या जेनेटिक मटेरियल तो होता है बट उसके ऊपर प्रोटीन की कोट नहीं होती, that is found in viruses, जो कि वायरस में होती है, हेंस the name viroid, ठीक है। तो मैं ये बोल दूं वायरल या virus devoid of viral membrane is called viroid, ठीक है। तो मैं ये बोल देती हूँ यहाँ पर, चलिए, virus devoid of viral membrane मतलब प्रोटीन मेम्ब्रेन, है ना, protein coat is called, is called viroid, is called viroid. तो वायरल मेम्ब्रेन मतलब प्रोटीन कोट, क्या होता है वायरल मेम्ब्रेन मतलब प्रोटीन कोट या कैप्सिड। क्या क्लियर है? चलिए, इतना क्लियर हुआ कि नहीं? The RNA of the viroid was a low molecular weight, ठीक है। तो जो वायरॉइड, जो वायरॉइड होता है उसका आरएनए जो होता है उसका मॉलिक्यूलर वेट जो होता है वो वायरस के कंपैरिजन में क्या होता है, लो होता है। क्या होता है उसके वायरस के कंपैरिजन में इसका जो आरएनए है उसका मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है, लो होता है। तो ये पॉइंट याद रखना आप, ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है कि लो मॉलिक्यूलर वेट होता है। क्या होता है, लो मॉलिक्यूलर वेट। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आगे बढ़े क्या, अब देखिए नेक्स्ट है prions. नेक्स्ट क्या है, prions, ठीक है। हम prions की बात करें तो prions क्या होता है, in modern medicine certain infectious neurological diseases were found to be transmitted by an agent consisting of abnormally folded protein, ठीक है। तो क्या देखा गया अभी मॉडर्न स्टडीज में देखा गया कि जो न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हो रहे हैं, न्यूरोलॉजिकल जो डिजीज हो रही है उसके पीछे किसका हाथ है, उसके पीछे हाथ है एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन का। किसका, एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन का, जिन्हें हम prions कहते हैं। क्या बोलते हैं, prions कहते हैं। क्या क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर न्यूरोलॉजिकल मतलब क्या होता है, ब्रेन से रिलेटेड, ठीक है। न्यूरोलॉजिकल मतलब न्यूरॉन्स और ब्रेन से रिलेटेड बात हो रही है। तो, अ, ब्रेन से रिलेटेड, न्यूरॉन से रिलेटेड जो डिजीज है उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, प्रियॉन रिस्पॉन्सिबल है। कौन रिस्पॉन्सिबल है, prions. क्या क्लियर है?
The agent was similar in size to viruses. ये जो है इसका साइज किसके सिमिलर है? वायरस के सिमिलर है, ठीक है। तो इसका साइज किसके सिमिलर है, जल्दी बताइए। Similar in size with virus, ठीक है। These agent were called prions. इनको हम क्या बोलते हैं? Prions बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Prions. तो ये क्या कराते हैं, जल्दी बताइए? न्यूरोलॉजिकल डिजीजेस कराते हैं। क्या कराते हैं? न्यूरोलॉजिकल डिजीजेस कराते हैं। और ये क्या है? एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन है। क्या है? एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन है। क्या क्लियर है? अब देखिए, the most notable disease caused by prions are bovine spongiform encephalopathy, ठीक है। तो क्या है मोस्ट नोटेबल जो डिसीज है वो क्या है? बोवाइन स्पॉन्जीफॉर्म इंसेफेलोपैथी। क्लियर है? तो इसको जरा कर लेते हैं सर्कल। इसे शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं? BSE। क्या बोलते हैं? BSE। इसको commonly called as mad cow disease, ठीक है। इसे क्या बोलते हैं, है ना, आम भाषा में क्या बोलते हैं? मैड काउ डिसीज। क्या बोलते हैं? Mad cow disease. क्या क्लियर है? ये क्या है? In cattles and is its analogous variant C R Jakob disease. और किसके एनालॉगस है? एनालॉगस मतलब किसके जैसी है, जल्दी बताइए। सी आर जैकब डिसीज है कि सी जेड सी जे डी बोलते हैं, जिसे क्या बोलते हैं? सी जे डी इन ह्यूमंस, ठीक है। तो हम में जो कराती है ये किसके एनालॉगस है, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए किसके एनालॉगस है? बोवाइन स्पॉन्जिफॉर्म एन्सेफेलोपैथी के क्या है? एनालॉगस है। क्या इतना समझ में आया? जल्दी बताइए। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आगे बढ़े। अब देखिए आते हैं lichens पे। किस पे आते हैं? lichens पे। तो lichens का मतलब क्या होता है, जल्दी बताइए। आपको मैंने बता चुकी हूँ पहले, जल्दी बताइए क्या होता है lichens. तो समझ में आया, याद आ गया आपको कुछ? चलिए जितना याद आया है उतना बताइए और कुछ मैं याद दिला देती हूँ। तो lichens क्या होते हैं, जल्दी बताइए। lichens होते हैं symbiotic association, symbiotic association of algae and and fungi and fungi. क्या क्लियर है? चलिए, तो क्या है लाइकेन? सिम्बायोटिक एसोसिएशन है किसका? एल्गी का और फंजाई का। चलिए, तो एल्गी और फंजाई के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये क्या है? लाइकेन है। क्या है? एक मिनट, ये क्या है? lichens. और lichens किससे मिलकर बना हुआ है? एल्गी और फंजाई से। किससे? एल्गी और फंजाई से, ठीक है। तो एल्गी वाले पार्ट को हम फाइकोबायोंट बोलते हैं और फंगाई वाले पार्ट को माइकोबायोंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? माइकोबायोंट, ठीक है। जल्दी बताइए, एल्गी वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं? फाइकोबायोंट। क्या बोलते हैं? फाइकोबायोंट, ठीक है। और इसे क्या बोलते हैं? माइकोबायोंट। क्या इतना समझ में आया? तो देखिए कहीं लिखा होगा, हाँ ये लिखा हुआ है फाइकोबायोंट एंड माइकोबायोंट। अब बात आती है lichens की, तो मैम lichens में कितना परसेंट एल्गी होती है और कितनी परसेंट फंजाई होती है, इन दोनों में से किसका कंपोजिशन ज़्यादा हो, कौन ज़्यादा होता है? तो मैं बोलूँगी फंजाई ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू एल्गी। क्या क्लियर है? तो जो फंजाई होती है वो कितनी होती है? फंजाई जो होती है मतलब माइकोबायोंट जो होते हैं वो आपके 60 टू 95% होते हैं। कितने? 60 टू 95% होते हैं। वहीं पर फाइकोबायोंट जो है वो कितने? 40 टू 5%, या मैं बोल दूं 5 टू 40% होते हैं। क्या होते हैं? 5 टू 40%। क्या क्लियर है? चलिए कितना समझ में आया। अब मैम बात आती है कि मैम फंजाई तो बहुत टाइप्स की होती है, तो कौन सी फंजाई के साथ एल्गी का एसोसिएशन होता है? क्लियर है? ये आपके अंदर क्वेश्चन आ ही रहा होगा, है ना, आना भी चाहिए। अगर ऐसा क्वेश्चन आ रहा है तो मैं आपको बताती हूँ, इसमें दो फंजाई इन्वॉल्व होती है, एक होता है एस्कोमाइसिटीज, एक होती है एस्कोमाइसिटीज और दूसरी होती है ड्यूटेरो सॉरी बेसिडियोमाइसिटीज। कौन सी होती है? बेसिडियोमाइसिटीज। क्या क्लियर है? Ascomycetes and basidiomycetes. अब आप पूछोगे मैम इन दोनों में से भी अगर हमसे पूछा जाए कि इन दोनों में से ज्यादा कौन सी होती है, तो मैं बोलूंगी ज्यादा होगी आपकी एस्कोमाइसिटीज। कौन सी होगी? एस्कोमाइसिटीज। तो ये होगी मोस्ट और ये होगी सम, ठीक है। क्या क्लियर है? क्या इतना समझ में आया? ये क्या होगी मोस्ट और वो क्या होगी सम। क्या समझ में आया? अब बात आती है किसकी? अब बात आती है आपके फाइकोबायोंट की। तो फाइकोबायोंट में क्या होती है? क्लोरोफाइसी होती है। क्या होती है? क्लोरोफाइसी। क्लोरोफाइसी क्या होती है? ग्रीन एल्गी, ठीक है। तो इसमें क्या आती है आपकी? क्लोरोफाइसी, है ना। इतना समझ में आया? इसमें क्या आती है? क्लोरोफाइसी, मतलब क्लोरेला। कौन आएगा? क्लोरेला, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख दूं क्लोरेला, चलेगा?
क्लोरेला, ठीक है। और कौन होगा? और होंगे साइनोबैक्टीरिया। और कौन होंगे? साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया भी तो क्या करते हैं? एसोसिएशन बना के रहते हैं फंजाई के साथ, ठीक है। तो और कौन आ जाएंगे? साइनोबैक्टीरिया। तो यहाँ पर और कौन आ जाएंगे जल्दी बताइए? साइनोबैक्टीरिया। अभी जगह नहीं है, थोड़ा सा मैं इधर शिफ्ट कर लूँ इसे, चलिए एक मिनट। ये हो गए आपके क्या, और यहाँ पर क्या हो गया आपके साइनोबैक्टीरिया, ये हो गए आपके साइनोबैक्टीरिया। क्या इतना क्लियर हो गया? ये क्या हो गया? साइनोबैक्टीरिया। समझ में आया? तो जल्दी से जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। lichens क्या होता है समझ में आया? lichens के दो पार्ट होते हैं, एल्गी और फंजाई। ज्यादातर कौन सा होता है? फंजाई। फंजाई को हम क्या बोलते हैं? माइकोबायोंट। और एल्गी को हम क्या बोलते हैं? फाइकोबायोंट। क्लियर है? ये कौन सा पार्ट है इसमें? एल्गी वाला पार्ट कौन सा है? फोटोसिंथेटिक। एल्गी वाला पार्ट कौन सा हो जाएगा इसमें? फोटोसिंथेटिक। ठीक है, तो एल्गी वाला पार्ट कौन सा हो जाएगा इसमें? फोटोसिंथेटिक। तो ये वाला पार्ट हो जाएगा फोटोसिंथेटिक। ये क्या करेगा? फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेटिक, ये हो जाएगा फोटोसिंथेटिक। क्या क्लियर है? क्या समझ में आया? क्या समझ में आया या नहीं? जल्दी बताइए। हो गया। अब देखिए अपन पढ़ते हैं, lichens are symbiotic association, it means mutually useful association between algae and fungi. तो इसका क्या होता है? फंजाई और एल्गी का क्या होता है? एसोसिएशन होता है। क्या होता है? एसोसिएशन। ठीक है। The algal component is known as phycobiont. तो एल्गल कंपोनेंट को हम क्या बोलते हैं? फाइकोबायोंट। क्या मैंने लिखा? एल्गल कंपोनेंट को क्या बोलते हैं? फाइकोबायोंट। वहीं पर फंगल कंपोनेंट को हम क्या बोलते हैं? माइकोबायोंट। क्या लिखा है? फंगल कंपोनेंट को क्या बोलते हैं? माइकोबायोंट। ठीक है। ये विच आर ऑटोट्रॉफिक. ऑटोट्रॉफिक कौन होता है जल्दी बताइए? फाइकोबायोंट मतलब एल्गी। तो मैंने लिखा है ना फोटोसिंथेटिक, मतलब ये क्या है? ऑटोट्रॉफिक है, मतलब अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। क्लियर है? एंड हेट्रोट्रॉफिक मतलब, एंड हेट्रोट्रॉफिक मतलब कौन? फंगस क्या है यहाँ पर? हेट्रोट्रॉफिक है रिस्पेक्टिवली। क्या समझ में आया? क्या इतना समझ में आया? आगे बढ़ सकते हैं। अब देखिए, algae prepare food for fungi, है ना। एल्गी क्या कर रही है? मैंने बोला था ना, आप क्या घर से घर मम्मा सामान मंगा रही है तो आप क्या करोगे? सामान ला के दोगे मम्मा को, तो मम्मा क्या करेगी? फूड को प्रिपेयर करेगी। किसके लिए? आपके लिए। ठीक है, तो यहाँ पर algae prepare food for fungi and fungi provide shelter and absorb minerals, nutrient and water for its किसके लिए? पार्टनर। कौन पार्टनर होगा यहाँ पर, जल्दी बताइए कौन पार्टनर है? यहाँ पर जो पार्टनर है वो कौन है इनके? एल्गी। तो ठीक है, एल्गी को ये शेल्टर प्रोवाइड करती है, शेल्टर की मतलब आवास, जगह प्रोवाइड करती है, ठीक है, उसको वाटर देती है, उसको मिनरल न्यूट्रिएंट्स देती है। क्या समझ में आया है? ये सब कौन देती है? फंजाई। और फंजाई को बदले में क्या मिलता है? फूड मिलता है। क्या मिलता है? फूड। किससे मिलता है जल्दी बताइए, किससे मिलता है फूड? एल्गी से मिलता है। क्या क्लियर है, समझ में आया? तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। चलिए आगे बढ़े क्या, अब देखिए क्या है, so close in their association that if you one saw a lichen in nature one would never imagine that they had two different organism within them. ठीक है, अगर आप lichens को देखोगे तो आप ये चीज़ को बिलीव ही नहीं कर पाओगे, इमेजिन ही नहीं कर पाओगे कि ये दो अलग-अलग क्या है इसमें ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है। मतलब इसमें फंजाई और एल्गी, आपको ऐसा लगेगा कि नहीं ये तो सिर्फ एक ही ऑर्गेनिज्म है। क्या क्लियर है? तो चलिए मैं आपको कुछ बात बताती हूँ, अ, किसके बारे में, lichens के बारे में। तो ये पहली पॉइंट तो है, ये पायोनियर स्पीसीज होती है। lichens के बारे में कुछ बातें हैं, है ना। क्यों lichens के बारे में कुछ बातें हैं? अरे भाई lichens पढ़ रहे हैं तो lichens के बारे में ही बातें होगी ना। तो ये क्या है? पायोनियर स्पीसीज है। पायोनियर स्पीसीज का मतलब पुरानी स्पीसीज है। फर्स्ट जब आपका सक्सेशन हुआ था तो क्या आए थे? lichens आए थे। तो ये क्या है? पायोनियर स्पीसीज है। क्या है? पायोनियर स्पीसीज। ठीक है, और दूसरा पॉइंट क्या होगा? ये क्या है? Good indicator, good indicator of क्या? SO2 pollution. किसके? SO2 pollution की ये क्या है? गुड इंडिकेटर है। क्या है? गुड इंडिकेटर है। क्या क्लियर है, समझ में आया पक्का? तो क्या है, लाइकेन जो है पायोनियर स्पीसीज है और ये क्या है? गुड इंडिकेटर है किसके? SO2 pollution के। मतलब जहां पर SO2 का पॉल्यूशन होगा वहां पर lichens ग्रो नहीं करेंगे। क्या क्लियर है? चलिए, और क्या ये, और इनका कुछ और पॉइंट है मैम, ये वेदरिंग में हेल्प कराते हैं। जो सॉइल फॉर्मेशन प्रोसेस होती है उसमें ये कौन करते हैं? हेल्प करते हैं। ठीक है, तो जो बड़ी-बड़ी चट्टानें होती हैं उनको तोड़ने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? lichens. कौन रिस्पॉन्सिबल है? lichens. ठीक है, तो ये सॉइल वेदरिंग में भी हेल्प करते हैं। क्या इतना क्लियर हुआ पक्का? जल्दी बताइए। देखिए lichens कहाँ है? Lichens are very good pollution indicator, they do not grow in polluted area. मतलब जहां पर SO2 pollution होता है वहां ये ग्रो नहीं करते। क्या क्लियर है? क्या आपको क्लियर है ये चीज पक्का? चलिए तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा।
तो आज की वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। आज हमारा ये चैप्टर की थ्योरी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पे तो ऑलरेडी फॉलो कर रहे हैं, ऐसा मैं सोच रही हूँ। अगर आप फॉलो नहीं कर रहे तो फटाफट जल्दी से फॉलो करें एंड बेल आइकन पे क्लिक करें, जिससे आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहे सारे के सारे। ये हमारा पेज है और ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, that is W W dot magnet brains dot com. आप हमें यहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको सारी प्लेलिस्ट, सारे सब्जेक्ट की क्लास वाइज यहाँ आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स भी हैं, जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp. आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलते हैं इस सेक्शन में। ये हमारे टॉप कोर्सेस हैं जो कि इंग्लिश मीडियम चैनल और इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम चैनल दोनों पर कराए जाते हैं। Separate teacher English medium channel पर पढ़ाते हैं, separate teacher Hindi medium channel पर पढ़ाते हैं। बात आती है कि मैम आप लोग इस चैनल पर कराते क्या हैं, कौन से कोर्सेज आप कराते हैं, कौन-कौन से कोर्सेज हमारे लिए अवेलेबल हैं। तो CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, Rajasthan board, MP board, Vedic maths crash course and spoken English, ये सारे के सारे ऑसम कोर्सेज आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है फ्री एजुकेशन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.